हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर आईटीआई छात्र बहुत ही कंफ्यूजन में है और वे उनका डाउट क्लियर नहीं हो पा रहा है, इसलिए लगातार वे क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि उनका आईटीआई का हॉल टिकट एडमिट कार्ड अभी तक क्यों जारी नहीं हुआ है, क्योंकि उनका परीक्षा 10 दिसंबर 2022 से स्टार्ट होने वाले हैं। तो क्यों आप लोगों का हॉल टिकट में देरी हो रहा है, क्यों आप लोग डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, फाइनली सब डिटेल्स यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ बिल्कुल प्रूफ के साथ, क्योंकि यहाँ पर फाइनल नोटिस डीजीटी का जारी हो चुका है। उसी के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा क्यों आप लोगों के हॉल टिकट आने में देरी हो रहे हैं और कब तक अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर पाएंगे, क्या डेट है, कब तक आप लोगों की परीक्षाएं हैं, ईडी प्रैक्टिकल की परीक्षाएं कब तक होगी, उसका फीस पेमेंट कब होगा, सब डिटेल्स यहाँ पर आपको बताने वाले हैं, आपका डाउट्स क्लियर करने वाले हैं। तो सभी को वीडियो कंप्लीट देखना तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। उससे पहले आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो आपको एक नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, उसको दबाना है और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना है और आप तक आईटीआई से जुड़ी सभी जानकारी, सभी नोटिस आप तक पहुंचती रहेगी। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली मैं आपको नोटिस के माध्यम से बताने जा रहा हूं। तो यहां पर देखिए फाइनली यही डीजीटी का नोटिस आप लोगों का आया हुआ है, इसी के माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का नोटिस दिया गया है डीजीटी, ठीक है। तो यहाँ पर ministry of skill development and entrepreneurship directorate general of training, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर डेट भी देख पा रहे हैं कि डेट क्या दिया गया है, इक्कीस ग्यारह दो हज़ार बाईस आपका फाइनल नया नोटिस है। और यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट में क्या दिया गया है, extension of last date for API data migration and training verification approval for session 2022। तो जितने भी छात्रों का यहाँ पर आईटीआई का बैक लगा हुआ है, जिनका सप्लीमेंट्री का एग्जाम है, चाहे उनका एनुअल का सिस्टम हो, आईटीआई का फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर हो, या फिर उनका सेमेस्टर का सिस्टम हो, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर हो, सेकेंड सेमेस्टर हो, थर्ड सेमेस्टर हो या फोर्थ सेमेस्टर हो, किसी भी सेमेस्टर में या किसी भी एनुअल की ITI first year second year में किसी भी एक विषय या दो विषय में आपका बैक लगा हुआ है, आपका फेल दिखा रहा है, आपको जीरो मार्क्स आए हैं, तब आपको क्या करना है, बैक पेपर का एग्जाम देना है। तो उसी के आपका एग्जाम के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर डीजीटी ने फाइनल नोटिस जारी कर दिया है कि आप लोगों को बैक परीक्षा का जो एग्जाम होगा उससे पहले आपका हॉल टिकट जारी होगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर जितने भी छात्र एग्जाम देने वाले हैं बैक पेपर का, तो उनको क्या करना है, ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। क्या करना है, ट्रेनिंग वेरिफिकेशन। और यह ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कैसे आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से ही घर बैठे कर सकते हैं, इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप लोग लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो को देख लें और समझ लें कि आपको कैसे ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करना है। तो आज ही आप लोग अपना ट्रेन ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कर लें, क्योंकि आपका डेट भी बढ़ा दिया गया है। और जो भी छात्र है यहाँ पर सोच रहे हैं कि मैं ट्रेनिंग वेरिफिकेशन नहीं करूँगा, इससे कुछ नहीं होता है, यह फालतू चीज़ है, तो आप लोगों को मैं बता दूं कि यह फालतू चीज़ नहीं है। फाइनली डिजिटल ट्रेनिंग वेरिफिकेशन इसलिए करवा रहा है क्योंकि आपका कोई भी डाटा में कोई करेक्शन करना है तो आप लोग इसी समय करवा सकते हैं, अन्यथा आपके कोई भी डाटा में कोई गड़बड़ी हो जाती है तो बाद में आपको संशोधन कराने में बहुत ही प्रॉब्लम होगी। और आप लोग अगर ट्रेनिंग वेरिफिकेशन नहीं करते हैं तो आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है, हॉल टिकट है, वही आपका नहीं आएगा, तो आप लोग एग्जाम कैसे देंगे। तो इसलिए आज ही आप लोग घर बैठे मोबाइल फ़ोन से अपना ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वीडियो को देख के आप लोग अपना ट्रेनिंग वेरीफाई कर लें। तो यहाँ पर देखिए आपका क्या डेट बढ़ाकर किया गया है, तो यहाँ पर देखिए दिया गया है the API link for data migration will remain active for बाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस टू अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस। ठीक है, ये आपका न्यू डेट है, बाईस से आपका स्टार्ट कर दिया गया है फिर से और अट्ठाईस नवंबर तक आपका चलेगा। इसके बाद आपका जो ट्रेनिंग अप्रूवल है वो डिजिटल द्वारा वेरीफाई किया जाएगा पाँच बारह दो हज़ार बाईस तक, यानी पाँच दिसंबर दो हज़ार बाईस तक आपका डिजिटल के द्वारा आपका जो ट्रेनिंग वेरिफिकेशन किया गया है अट्ठाईस नवंबर तक उसको अप्रूवल किया जाएगा और अप्रूवल करने के बाद ही आप लोगों के हॉल टिकट्स, एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। आपका दस दिसंबर से एग्जाम है तो आपका जो पाँच दिसंबर से आपके हॉल टिकट भी वितरण होने लगेंगे, वेबसाइट से आप लोग डाउनलोड करने लगेंगे। तो मैं इस पर वीडियो बना दिया हूँ कि आप लोग कैसे अपना हॉल टिकट डाउनलोड करेंगे, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर वो भी वीडियो देख लें, आपको समझ में आ जाएगा। तो इसीलिए आप लोगों का आईटीआई छात्रों की परीक्षाएं का हॉल टिकट आने में देरी हो रहा है, क्योंकि और इसी इसी कारण आप लोगों का डेट भी बढ़ाया गया है, क्योंकि पहले आपका पच्चीस नवंबर से एग्जाम स्टार्ट होने वाले थे, लेकिन जो भी छात्र एनुअल और सेमेस्टर के हैं वे अपना ट्रेनिंग वेरिफिकेशन नहीं कर पाए थे, इसलिए आप लोगों का हॉल टिकट नहीं आया और आपका डेट बढ़ाकर दस दिसंबर कर दिया गया है। तो इस बार आपको चांस मिला है, अच्छा मौका है, तो आप लोग अट्ठाईस तारीख तक अपना जो ट्रेनिंग वेरिफिकेशन है फटाफट कर लें, अन्यथा आप लोगों का हॉल टिकट नहीं आएगा। तो इसका जिम्मेदारी आपके आईटी संस्थान वाले भी वाले भी नहीं लेंगे और पूरी जिम्मेदारी आपकी होगी, आपका एग्जाम छूटेगा तो। तो इसलिए आज ही अपना ट्रेनिंग वेरीफाई कर लें, अन्यथा आपका हॉल टिकट नहीं आएगा, क्योंकि आपका दस दिसंबर से एग्जाम है और सेमेस्टर वालों के लिए यह लास्ट मौका मिला है, अन्यथा उनका आईटीआई करना बेकार हो जाएगा। ठीक है, तो अपने आईटीआई संस्थान से कॉन्टेक्ट करिए और कॉन्टैक्ट में अपने आईटीआई के रहें, क्योंकि जब तक आपका एग्जाम नहीं बीतता है तब तक आईटीआई कॉन्टैक्ट में रहें। और आपका जैसा कि कोई भी नोटिस आता है मैं आपको बताते रहूँगा, आप उस चैनल से जुड़ जाएँ। धन्यवाद।